हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Realme 12 Pro Plus Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन में नेटवर्क की प्रॉब्लम आती है तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन का जो सिम कार्ड होता है उसे मोबाइल से बाहर निकाल के उसे सिम ट्रे पर दोबारा से अच्छे से लगाना है। ध्यान रखिएगा, सिम कार्ड को सिम ट्रे की स्लॉट वन में लगाना है, उसके बाद फ़ोन के अंदर डाल देना है। इससे भी नेटवर्क की प्रॉब्लम ये सॉल्व हो जाती है। अगला काम करना है क्या, आपको अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग कभी कभार ठीक से काम नहीं करती है, जिसके कारण हमारे फ़ोन में नेटवर्क की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर ये सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड रीसेट नेटवर्क सेटिंग का ऑप्शन शो होगा, रीसेट नेटवर्क सेटिंग पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग पेज में लाएगा, आपको रीसेट नेटवर्क सेटिंग पे टैप करना है। आपका नीचे एक पेज आता है, इसमें आपको रीसेट नेटवर्क सेटिंग पे टैप करना है। आपको थोड़ी देर में नीचे लिखा हुआ आ जाएगा नेटवर्क रीसेट कंप्लीट, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ आ गया नेटवर्क रीसेट कंप्लीट। इस तरीके से मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, ठीक है। अगला काम करना क्या है, मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करना है। फोन को रीस्टार्ट करने के लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से थोड़ी देर तक दबा के रखना है। तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा छोटा सा ये वाला। इसमें आपको बीच वाला जो बटन है इसे रीस्टार्ट की तरफ सरका देना है। इससे आपका फोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ही होता है हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अगला काम करना क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे आपको सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है। आपको नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है, ठीक है। आपका फोन आपको डायरेक्टली इस सेटिंग पेज में आपको लेकर आ जाएगा। आपको जो है इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके मोबाइल फोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अगला काम ये करना है, आपको मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए, ठीक है। सेटिंग पेज के अंदर आपको सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको जो है ना नीचे की साइड एक ऑप्शन मिलेगा erase all data factory reset का। फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग पेज में लाएगा। आपको नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखना है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने से आपके फोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।